सभी को नमस्कार। डियर कम्युनिटी मेंबर्स और सभी ट्रस्टीज़ और कोर टीम, सभी लेटेस्ट अपडेशन को एक बार नोट डाउन करें और अपनी टीम्स में जो आपने अपने कम्युनिटी के ग्रुप्स बनाए हुए हैं और अपनी अपनी कोर टीम के ग्रुप्स बनाए सबसे पहले तो आ, उसमें आप लोगों ने ये मैसेज डिलीवर करना है लेटेस्ट इन्फॉर्मेशंस। देखो दोस्तों, जो भी मैं आपको मैसेज डालूँ तो मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने सभी कोर टीम लोगों को, उन मेंबर्स को आपका इमीडिएट ये मैसेज आगे फॉरवर्ड हो जाना चाहिए। हमारे सभी जो वर्कर्स हैं उन तक सारी की सारी इन्फॉर्मेशंस ऑन टाइम डिलीवर हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली बूस्टअप हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखें डियर। कुछ पॉइंट नोट डाउन करने वाले हैं, प्लीज़ उनको अपनी डायरी पेन में नोट करके अपनी पूरी टीम में अपने तरीके से अच्छे से उसको डिलीवर करना है। जिसमें सबसे पहला पॉइंट है कि ई कैश को हम कैसे डिज़ोल्व करेंगे। तो उसके ऊपर प्रोजेक्ट ने अपने को तीन पॉइंट दिए हैं जो कि नोट डाउन करने वाले हैं। सबसे पहला पॉइंट कि हमारा ई कैश जो आज मार्केट में पड़ा हुआ है वो कैसे डिज़ोल्व होगा। सबसे पहला है ई कॉमर्स का हमारा पोर्टल इसी दिसंबर के मंथ में शुरू हो जाएगा, जिससे आप शॉपिंग कर पाएंगे। आप बहुत सारे पैंतीस हज़ार प्रोडक्ट होंगे जो कि आप ई कैश से ख़रीद पाओगे। दूसरा पॉइंट कि ई कैश से अभी आप नेक्स्ट राउंड के पार्सल जितने भी हैं हमारे पैंतालीस सौ पार्सल हैं नेक्स्ट राउंड में, तो सेकेंड राउंड के पार्सल पैंतालीस सौ वो भी आप ई कैश से ख़रीद पाओगे। अभी वो डिक्लेयर हो जाएगा कि वो ई कैश कितना उसमें यूज़ होगा। मे भी वो सेवेंटी थर्टी की रेशियो आए, मे भी वो सिक्सटी फोर्टी की रेशियो आए कि सिक्सटी परसेंट आपका कैश या ऑनलाइन यूज़ होगा और फोर्टी परसेंट आपका ई कैश यूज़ होगा। तो वो डिसाइड हो जाएगा कि वो सिक्सटी फोर्टी की रेशियो रहेगी या सेवेंटी फोर्टी की रहेगी या फिफ्टी फिफ्टी की रहेगी, जो भी रहेगी वो उसके बारे में आपको जैसे इन्फॉर्मेशन आएगी वो बताएंगे। और तीसरा, ई कैश हमारा डेक्स पे पी टू पी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से ई कैश की जो समस्या है एक तरीके से वो हमारी डिज़ोल्व होने जा रही है। बहुत जल्द आप जो मार्केट में आज ई कैश बड़ा एक समस्या बना हुआ है तो वो सारी शॉर्ट आउट हो जाएंगी प्रॉब्लम्स। और ये तो एक इन्फॉर्मेशन ई कैश को लेके थी। दूसरा दोस्तों, आठ तारीख को हमारी एक मीटिंग होने जा रही है करमजीत सर के साथ, लेकिन ये मीटिंग सिर्फ और सिर्फ उन्हीं लोगों की है जिन्होंने पार्सल लिए हैं। तो प्लीज़ इस बात को ध्यान रखें कि ये उन्हीं लोगों के लिए है जिन्होंने पार्सल लिए हैं फर्स्ट राउंड के, जो 500 पार्सल हैं जिनका उसमें शेयर डला हुआ है, भले ही वो दो लोगों ने मिल के लिया है, भले ही वो चार लोगों ने मिल के लिया है, तो वो दो के दो या दो चार के चार लोग सभी इस मीटिंग का हिस्सा बनेंगे। और मेरी रिक्वेस्ट है कि इस आठ तारीख की मीटिंग जो कि हमारी अम्बाला पामडेल में होने जा रही है करमजीत सर के साथ। सुबह की दस बजे की ये मीटिंग है, नोट डाउन कर लें समय। आठ तारीख सुबह दस बजे करमजीत सर के साथ सिर्फ उन्हीं लोगों की मीटिंग होगी जो लोग जिन्होंने पार्सल लिए हैं फर्स्ट राउंड के। तो सभी अपने उन लीडर्स के पास ये मैसेज पहुंचाना है जिन्होंने पार्सल लिए हैं, तो वो सभी के सभी सुबह दस बजे उस मीटिंग का हिस्सा बनेंगे। कुछ लेटेस्ट अपडेशन और कुछ डिटेल्स के बारे में करमजीत सर उन सभी लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो ये मैसेज सभी अपने कोर टीम मेंबर्स के पास पहुंचा दें। Thank you.